सीरियल रंगरसिया तो आपने देखा ही होगा फिर तो आपको मैतली रानावत का किरदार भी याद होगा जो समराट की चालाक सुभाव आली पतने का किरदार था और उसे किरदार को अबने तरी गीतांजले मिश्रा ने हूँ बहू परदे पर पेश किया और दर्शिकों से सर आना हासिल की लेकिन दोस्तों आपने जैसा देखा होगा कि मैतली के करदार में एक बड़े और आली शान ससराल की बहू बनी थी पर क्या आप जानते हैं रियल लाइफ में भी एक आली शान ससराल की बहू है जिसमें ये रानी बनकर राज करती हैं तो इसलिए आज किस दार भाकर मशूर हूई अदाकारा गीताजली मिश्रा ने एक अमीर बिजनसमैन से शादी की जो बहुत ही पैसे वाले हैं पर वो खुद को लाइम लाइट से दूर रखते हैं इसलिए उनकी इंटरनेट पर कोई तस्वीर नहीं है मगर उनके साथ शादी करकी ये जिस आली अली शादी की बहु बनी है उसकी धेर सारी तस्वीरे है और वो बताती है कि कितना लगजरी है इनका ससुराल बता दे इनका वो आलिशान ससुराल एक बंगला है जिसके कीमत करीब पचास करोडो़ भय है इनके उस ससुराल को आलीशान बनाती है उस घर की ऊचे-ऊची Collabor het बनाता है और एक सुन्दर लुग देता है वही जूमर के नीचे लगे हैं बड़े-बड़े सोफे जो की बुरन के बने हैं और काफी कलरफुल हैं इसके साथ साथ इनके उस सस्राल वाले घर में कुछ बुक लबर भी है जोनके लिए इनके घर में एक लगजरी लाइबरी है उसमें पूरी दुनिया के कई मश्यूर लेखकों की अलग-अलग बुक्स हैं आपको बता दें इनके सस्राल वाले घर के सभी वेडरूम काफी कलरफुल हैं दीवारों से लेकर बेडशीट तक सब अलग-अलग रंग से सजए हैं वही घर को और भी लगजरी और आलिशान बनाने के लिए इनके सस्राल वालों ने घर को कई लगजरी चीजों से सजाया है पहले तो घर की दीवारों को कई सुंदर सुंदर पेंटिंग से सजाया है जो की इंपोर्टन है इसलिए तो इनके घर में लगी हर एक पेंटिंग लाक होगी है जो इनके घर को और आलिशान बनाता है तो ये तो हैंका लगजरी ससुराल जो की खूब लगजरी है इसी ससुराल की बहुबन के या जरानी की तरह जिंदिगी जी रही है इन्हें अपने इस बड़े ससुराल में काम करने की कोई जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि हैं इनके आगे पीछे ही कई नौकर चाकर इनकी सेवा में लगे रहते हैं इतना ही नहीं इनके सस्राल वालों के पास लगजरी गाड़ियों का एक बड़ा कलेक्शन है जिन में मौसरीज, औरी, फर्शूनर और फॉर्ड जैसी कई लगजूरियस गाड़िया है उन्हीं लगजरी गाड़ियों में आजे घूंटी रहती हैं इस तरह से एक अमीर शक्स के साथ शादी करके एक आलिशान सस्राल की बहू बन कर इन्होंने तो अपने जिन्दगी को आलिशान बना लिया और आज ये उसी आलिशान जिन्दगी के खूब मज़े ले रही हैं तो दोस्तों आपको गीतांजली मिश्रा का ये आलिशान सस्राल कैसा लगा आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जोड़ी ऐसी ही रोचक जानकारिया जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें